Hello everyone, welcome to the girls power Pooja. और दोस्तों मैं हूं पूजा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सिर्फ ढाई सौ रुपये बचा करके कैसे आप जोड़ सकते हो तीन हज़ार रुपये। दोस्तों पैसा बचाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आने वाला फ्यूचर हमारा कैसा होगा हम सबको नहीं पता है। अगर आप अपने बच्चे को, अपनी वाइफ को, अपने मम्मी पापा को अच्छी लाइफ देना चाहते हो तो उसके लिए आपको सेविंग करना पड़ेगी। दोस्तों आप सेविंग तभी कर पाओगे जब आप अपने खर्चे और अपने इनकम दोनों का हिसाब रख पाओगे। और दोस्तों बचत करना हमारी लाइफ का एक पार्ट बन चुका है। अगर आपको कोई ड्रीम है, आपका कोई गोल है या फिर अगर आप कुछ लेना चाहते हो तो बिना बचत के आप ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते हो। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि छोटे-छोटे स्टेप से कैसे आप एक बड़ा अमाउंट क्रिएट कर सकते हो। दोस्तों अगर आप लोग जॉब करते हो और आपको फिक्स सैलरी मिलती है तो आपके खर्चे भी फिक्स होने चाहिए। जैसे ही आपको सैलरी मिल जाती है आप अपनी सैलरी को तीन पार्ट में डिवाइड कर दो, saving, expense and needed, fifty, forty and ten. दोस्तों फोर्टी परसेंट आपको सेव करना है, फिफ्टी परसेंट आपका जो डेली वाला वांट्स हो गया, डेली नीडेड के जो प्रोडक्ट हो गए जैसे कि आपकी फ़ीस वगैरह हो गया, या फिर डेली आपके जो एक्सपेंस हो गए उनसे करना है। साथ ही साथ जो टेन परसेंट है उनसे आपको अपना वांट पूरा करना है या फिर अदर एक्सपेंस आपको पूरे करने हैं। तो अगर आप एक घर लेने के लिए सोच रहे हो, साथ ही आप अपनी सैलरी का सिर्फ ट्वेंटी परसेंट सेव कर रहे हो तो आप घर नहीं ले पाओगे। अगर आपको प्रॉपर तरीके से बिना किसी कर्ज वगैरह के घर लेना है तो आपको अपनी सैलरी से फोर्टी परसेंट सेव करना पड़ेगा। तो आप हमेशा कोशिश करें खर्चे से ज़्यादा बचत करने की। और दोस्तों आप हमेशा उसी चीज़ पर खर्च करो जो आपके लिए बहुत ज़रूरी हो, जिसके बगैर आपकी लाइफ चलना बहुत मुश्किल है। अगर आप कुछ भी शॉपिंग करने जा रहे हो तो प्री शॉपिंग लिस्ट आप ज़रूर बनाएं। साथ ही साथ सैलरी मिलने से पहले आप अपने घर का एक मेन बजट बनाएं। आप मंथली बजट, ईयरली बजट कुछ भी आप बना सकते हो। और जब आप बजटिंग करें तो अपने फैमिली मेम्बर को पास में बिठा करके ही आप बजटिंग करें, किसको क्या नीडेड है, किसका क्या खर्च आता है, किसकी क्या इनकम है। साथ ही आपको सेविंग कितनी करनी है या फिर कितना अमाउंट, कितना प्रोडक्ट आपके घर में लगता है, कितनी क्वांटिटी में। जब आप प्रॉपर तरीके से बजटिंग करेंगे तो आप लॉट्स ऑफ मनी सेव कर पाएंगे। तो आज की ये वीडियो स्पेशल फॉर वोमेन के लिए है, जो लोग हाउसवाइफ हैं, जिनके पास लॉट्स ऑफ मनी नहीं है सेव करने के लिए, या फिर हर महीने वो पाँच से दस हज़ार रुपये नहीं सेव कर सकती हैं, बट हाँ वो ढाई सौ से तीन सौ रुपये आराम से बचा सकती हैं। तो उनके लिए आज मैं ये वीडियो लेकर के आई हूँ कि सिर्फ ढाई सौ रुपये से तीन हज़ार रुपये तक कैसे आप जोड़ सकती हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में जो मेरा अमाउंट है वो मैंने नोट डाउन कर लिया है। आप इसकी सीट भी निकलवा कर रख सकते हो या फिर इसे प्रिंट आउट करवा सकते हो, बट जहाँ तक मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप डायरी और पेन की हेल्प लेकर के इसको नोट डाउन करें। साथ ही साथ अपना चैलेंज अपने आप को दें। जैसे ही आपका पैसा उसमें ऐड हो जाता है आप उस चैलेंज को डन कर दें। साथ ही साथ अपने पैसे को आप बचा करके रखें।
और हमेशा बचत करने की कोशिश करें। तो सेविंग करने से पहले आप अपना गोल ज़रूर निर्धारित करें कि इस किए गए बचत से आपको करना क्या है, लेना क्या है। तो दोस्तों चलिए देखते हैं हम वीडियो कैसे हम इसमें पैसे ऐड करेंगे, साथ ही साथ हमारा चैलेंज क्या है। कुछ इस तरीके से मैंने नोट डाउन कर लिया है। Twelve month money saving challenge है ये। मंथ एक साइड हम नोट डाउन कर लेंगे, एक साइड डिपॉजिट, साथ ही एक साइड हम डन करेंगे यहाँ पे बैलेंस और एक साइड हम यहाँ पे करेंगे डन। आप इसे twelve envelope in twelve month भी बोल सकते हो। आप इसके लिए ट्वेल्व इन्वलप आराम से रेडी करके रख सकते हो या फिर आप इसे वॉलेट वगैरह में भी स्टोर कर सकते हो। मैं कुछ इस तरीके से काफ़ी सारे इसमें पार्ट हैं, उसमें मैं इसको स्टोर करके रखूँगी। दोस्तों मैं अपने पैसों को स्टोर करने के लिए यहाँ पर इस तरीके से वॉलेट का यूज़ लेने वाली हूँ, जो काफ़ी ज़्यादा स्पेस है इसमें, आप देख सकते हो। वन मिनट, और ये देखिए आप इसमें कई सारे पार्ट हैं जिसमें आप अलग-अलग तरीके से फिल कर सकते हो पैसे को और रख सकते हो। काफ़ी अच्छा है ये। तो आप इस तरीके से अपना वॉलेट ले सकते हो या फिर आप इन्वलप की हेल्प ले सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने मंथ नोट डाउन किया है, जैन मतलब जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। ओके, तो फर्स्ट मंथ में हम डिपॉजिट करेंगे टू फिफ्टी रुपीज़ और बैलेंस में हमारा होता है टू फिफ्टी रुपीज़, साथ ही हम यहाँ पर कर देंगे डन। तो दोस्तों यहाँ पर मैं टू फिफ्टी रुपीज़ ली हूँ, आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। मैं इसको काउंट नहीं करूँगी आज क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो मैं यहाँ पर ऐड कर दे रही हूँ टू फिफ्टी रुपीज़, मैंने इसको डन कर दिया। साथ ही फरवरी में नेक्स्ट मंथ में मैं ऐड करूँगी टू फिफ्टी रुपीज़ और यहाँ पर मेरे पास हो जाता है फाइव हंड्रेड। मैं इसमें टू फिफ्टी रुपीज़ ऐड करके फाइव हंड्रेड रुपीज़ हो जाएगा मेरा। मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ फाइव हंड्रेड रुपीज़ और मैं टू फिफ्टी रुपीज़ इस तरीके से ले लूँगी। मेरे पास फाइव हंड्रेड रुपीज़ बैलेंस में हो जाता है। मार्च में मैं ऐड करूँगी टू फिफ्टी रुपीज़, मेरे पास हो जाता है सेवन फिफ्टी। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से मैंने काउंट करके रखा हुआ है, ये टू फिफ्टी रुपीज़ है और मैं इसको यहाँ पर ऐड कर दूँगी। साथ ही दोस्तों बात करूँ मैं अप्रैल में, तो अप्रैल में मैं टू फिफ्टी रुपीज़ ऐड करूँगी और मेरे पास हो जाएगा थाउजेंड रुपीज़। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से मैं टू फिफ्टी रुपीज़ इसमें और ऐड कर दूँगी, ये देख सकते हो आप, और मेरे पास यहाँ पर होता है थाउजेंड रुपीज़। बात करूँ मैं मई में, तो इसमें मैं फिर से ऐड करूँगी टू फिफ्टी रुपीज़ और मेरे पास यहाँ पर हो जाएगा बारह सौ पचास रुपये, मतलब ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ मेरे पास हो जाएगा। तो इसके लिए मैंने कुछ इस तरीके से काउंट करके रखा हुआ है, मैं यहाँ पर ऐड कर दे रही हूँ टू फिफ्टी रुपीज़, आप देख सकते हो। नेक्स्ट वाले मंथ में आ जाता है जून और जून में मैं ऐड करूँगी टू फिफ्टी रुपीज़, हो जाता है फिफ्टीन हंड्रेड। तो इसके लिए मैंने ये भी टू फिफ्टी रुपीज़ काउंट करके रखा हुआ है, आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। बात करूँ मैं नेक्स्ट मंथ की जो कि है जुलाई, जुलाई में मैं ऐड करूँगी टू फिफ्टी रुपीज़, हो गया सत्रह सौ पचास रुपये, सेवनटीन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पर टू फिफ्टी रुपीज़ इसमें ऐड कर दे रही हूँ।
नेक्स्ट मंथ हमारा आ जाता है अगस्त। अगस्त में मैं ऐड करूँगी टू फिफ्टी, हो गया टू थाउजेंड रुपीज़। इसके लिए मैंने टू फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पर काउंट करके कुछ इस तरीके से रखा है। दोस्तों नेक्स्ट मंथ है सितंबर, यहाँ पर मैं ऐड करूँगी टू फिफ्टी रुपीज़ और इसके लिए मेरे पास है फाइव हंड्रेड रुपीज़। मैं फाइव हंड्रेड ऐड करके यहाँ से टू फिफ्टी रुपीज़ माइनस ले लूँगी कुछ इस तरीके से। साथ ही साथ ये आ जाता है अक्टूबर। अक्टूबर में मैं ऐड कर रही हूँ टू फिफ्टी कुछ इस तरीके से। ओके, तो ये मैं यहाँ पर इसको ऐड कर दे रही हूँ। साथ ही साथ नवंबर और दिसंबर में मैं ऐड करूँगी फाइव हंड्रेड रुपीज़। नवंबर में मैं ऐड करूँगी टू फिफ्टी रुपीज़ कुछ इस तरीके से। यहाँ पर मैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ ऐड करके यहाँ से टू फिफ्टी रुपीज़ कुछ इस तरीके से वापस ले लूँगी। साथ ही साथ मैं दिसंबर में भी टू फिफ्टी रुपीज़ ऐड कर दूँगी कुछ इस तरीके से। इसको भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। मेरे पास थ्री थाउजेंड रुपीज़ होना चाहिए। बात करूँ मैं एकदम मोटे मोटे की तो आप देख सकते हो थाउजेंड रुपीज़। साथ ही साथ ये हो गया आपके पास ये फिफ्टीन हंड्रेड, सेवनटीन हंड्रेड, साथ ही साथ आप देख सकते हो nineteen hundred and two thousand rupees, two thousand one, okay, मतलब twenty one hundred, twenty two hundred, साथ ही साथ ये हो गया आपके पास fifty, twenty two hundred and two fifty हो गया आपके पास ट्वेंटी फोर फिफ्टी, साथ ही फाइव, कुछ इस तरीके से आपके पास ये हो गया फाइव हंड्रेड। मैं इसको काउंट नहीं करूँगी बिकॉज बहुत ज़्यादा वीडियो लेंथी हो जाएगी, तो ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ मैं इसमें ऐड कर दूँगी, मेरे पास हो जाता है थ्री थाउजेंड रुपीज़। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से हम टू फिफ्टी रुपीज़ ऐड कर देंगे और हमारे पास थ्री थाउजेंड रुपीज़ आराम से हो जाता है, जिसके लिए हम इस तरीके से वॉलेट का यूज करेंगे और इसे हम किसी भी पार्ट में, मतलब इसमें पहले से हंड्रेड रुपीज़ है, मैं किसी भी पार्ट में इसको आराम से इकट्ठा करके रख सकती हूँ या फिर मैं टू फिफ्टी टू फिफ्टी करके भी इसको रख सकती हूँ। जब आप इसमें टू फिफ्टी टू फिफ्टी ऐड करते जाओगे तो वन ईयर के अंदर आपके पास थ्री थाउजेंड रुपीज़ इकट्ठा हो जाता है। आप इस थ्री थाउजेंड रुपीज़ का कुछ भी परचेज कर सकते हो, चाहे आप अपने किचन का आइटम्स ले सकती हो, कोई भी गैजेट्स ले सकती हो, आप अपने लिए कोई भी जो ड्रेस आपका ड्रीम हो कि ये ड्रेस मुझे लेना है वो आप ड्रेस अपने लिए ले सकती हो, आप अपने लिए कोई भी डिजिटल वॉच परचेज कर सकती हो, या फिर आप इनका कोई भी एफडी करवा सकती हो इन पैसों का, एक फिर आप इनको सेविंग अकाउंट ओपन करवा के उसमें डाल सकती हो, या फिर आप सेविंग किए गए पैसों से अपने हस्बैंड को, अपने बच्चों को गिफ्ट दे सकती हो। साथ ही साथ आप किसी को भी इन पैसों से गिफ्ट दे सकती हो। आपका कोई छोटा सा ड्रीम हो जहाँ पर आपको थ्री थाउजेंड रुपीज़ कम पड़ रहा है, वहाँ पर आप इसको ऐड करके अपना छोटा सा ड्रीम पूरा कर सकती हो। मतलब थ्री थाउजेंड रुपीज़ आपने एक साल के अंदर इकट्ठा कर लिया है बिना किसी कटौती के। महीने में चार सप्ताह होते हैं, किसी में पाँच हो जाते हैं, तो अगर आप पर वीक फिफ्टी रुपीज़ बचा रहे हो तब भी आपके पास आराम से महीने का हो जाता है ढाई सौ से तीन सौ रुपये।
नहीं तो दो सौ रुपये कहीं नहीं गया है। आप हमेशा कोशिश करो बचत करने की, साथ ही आप अपने बचत किए गए पैसों को अच्छी जगह पे लगाने की। आपको ऐसा कभी भी नहीं करना है कि आप अपना ज़रूरत का सामान काट काट करके बचत करो, साथ ही बचत किए गए पैसों को फालतू तरीके से आप उड़ा दो या फिर खर्च कर दो, या फिर आप बगैर फालतू वाला सामान खरीद के चले आओ, या फिर आप कोई ऐसी शॉपिंग कर लो जिसका कोई ज़रूरत ही नहीं है, फिर कोई कहीं आप ऐसा कोई ड्रेस ना खरीद लो कि आपको ज़रूरत भी नहीं है उस ड्रेस के साथ ही आपने एक या दो बार डाला उसको ऐसे पड़ा ही पड़ा है। तो आप हमेशा कोशिश करो अपने बचत किए गए पैसों को अच्छी जगह पे इन्वेस्ट करने की, अगर आपको बाद में उससे थोड़ा और प्रॉफिट चाहिए तो। सो कुछ इस तरीके से आप ये वाली बचत टिप्स या फिर ये मनी सेविंग challenge अपने आप को दे करके थ्री थाउजेंड रुपीज़ बचा सकती हो या फिर बचा सकते हो। उम्मीद करूँगी ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपके पास मनी सेविंग को लेकर के कोई भी न्यू टिप्स और ट्रिक्स है, कोई न्यू आइडिया है, प्लीज़ आप लोग मुझसे ज़रूर शेयर करें। मैं आपके नाम के साथ आपके आइडिया अपने वीडियो में ज़रूर शेयर करूँगी। अगर आपके पास मनी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप डायरेक्टली मुझसे कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं, मैं उसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करूँगी। आप लोग मुझे पहली बार देख रहे हो, साथ ही साथ आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। दोस्तों साथ ही आप नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर जाकर के क्लिक कर लो, जिससे कि मैं जितनी सारी वीडियो अपलोड करूँ उन सब की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहो और आप लोग मुझसे कनेक्ट हुए रहो। मिलती हूँ नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, नेक्स्ट अमेजिंग टॉपिक के साथ, next amazing money saving challenge के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, घर पे रहो, सुरक्षित रहो। Thank you so much, love you all.